Hi everyone, welcome to the class. So आज हम करने वाले हैं CrPC का सेक्शन 163। इससे पहले के सेक्शन हम कवर कर चुके हैं, तो इससे पहले वाली वीडियोस आप देख लीजिएगा। सो सेक्शन 163 क्या कहता है? No inducement to be offered. तो हमने इससे पहले देखा था विटनेस की स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाती है या फिर एक्यूज की जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाती है। अब जिस व्यक्ति की स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जा रही है उस पर किसी भी तरह का कोई दबाव नहीं डाला जाएगा। यहाँ पर इस सेक्शन में तीन वर्ड यूज किए गए हैं बेसिकली। इंड्यूसमेंट जिसको हिंदी में प्रलोभन बोलते हैं, थ्रेट जिसे सबको ही पता है किसी को डराना धमकाना, और थर्ड है प्रॉमिस या किसी से कोई झूठा वादा या जैस ज, जो भी है किसी भी तरीके का कोई वादा करके अगर कोई स्टेटमेंट ली जा रही है तो वो इररिलेवेंट है, उसका कोई बेनिफिट नहीं रहेगा, कोई इस्तेमाल नहीं रहेगा। चलिए सेक्शन 163 की एक बार रीडिंग कर लेते हैं। सो, इसका फर्स्ट क्लोज कह रहा है नो पुलिस ऑफिसर और अदर पर्सन इन अथॉरिटी। तो चाहे वो पुलिस ऑफिसर स्टेटमेंट ले रहा है या कोई और व्यक्ति जो है अथॉरिटी के अंदर, वो भी इस तरीके का कोई भी आ, मतलब तरीका नहीं अपनाएगा, कोई इंड्यूसमेंट, थ्रेट या प्रॉमिस का इस्तेमाल वो नहीं करेगा। शैल ऑफर और मेक और कॉज टू बी ऑफर्ड और मेड, मतलब उसको किसी तरीके का ऑफर करना या उस पर किसी तरीके का दबाव डालना जिससे प्रेशराइज होकर वो कोई स्टेटमेंट दे। Any such inducement, threat or promise as is mentioned in section 24 of Indian Evidence Act. तो जैसे कि आपके सेक्शन 24 में इंडियन एविडेंस में बताया गया है, तो इस तरीके की कोई भी स्टेटमेंट जो है वो आ, काम की नहीं रहेगी, रिलेवेंट नहीं रहेगी। ओके, सेकंड देखिए, but no police officer और अदर पर्सन शैल प्रिवेंट। अब अगर कोई व्यक्ति, कोई जो विटनेस है या कोई भी व्यक्ति है, अगर वो जानबूझकर अपनी स्वेच्छा से कोई स्टेटमेंट दे रहा है तब पुलिस ऑफिसर उसे रोकेगा भी नहीं। पहली बात कि वो कोई प्रॉमिस, थ्रेट या इंड्यूसमेंट नहीं करेगा, लेकिन बिना ये सब करे अगर कोई कन्फेस कर रहा है, कोई स्टेटमेंट दे रहा है, तो वो उसको रोकेगा भी नहीं। Shall prevent by any cause, uh, caution or otherwise any person from making in the course of an, an investigation under this chapter any statement which he may be disposed to make of his own free will. जो अपनी फ्री विल से, स्व इच्छा से जो वो स्टेटमेंट दे रहा है उसको वो रोकेगा नहीं। अब इसका प्रोवाइजो क्या कहता है? That nothing in this subsection shall affect the provision of subsection 4 of section 164. 164 का सबसेक्शन 4 जो है उसको कहीं पर भी आपका सेक्शन 163 जो है वो इफेक्ट नहीं करेगा। अब ये क्या कहता है इसको अभी हम नेक्स्ट सेक्शन में देखते हैं। देखिए 164, सेक्शन 164 देखिए क्या कहता है, recording of confession and statement. अब किसी कन्फेशन की रिकॉर्डिंग हो रही है, किसी स्टेटमेंट की हो रही है। कन्फेशन और स्टेटमेंट में क्या डिफरेंस होता है? कन्फेशन बेसिकली जो एक्यूज्ड पर्सन होता है जिसके ऊपर मतलब उस ऑफेंस के चार्जेस लगाए गए हैं, वो कन्फेस करता है कि हाँ मैंने ये ऑफेंस किया है। और स्टेटमेंट जो है वो किसी का भी हो सकता है, किसी विटनेस का हो सकता है तो ये एक बेसिक सा डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि अभी हम सेक्शन 164 में पढ़ेंगे कि कौन सा सब सेक्शन जो है वो एक्यूज्ड के कन्फेशन की बात कर रहा है और कौन सा सब सेक्शन जो है वो विटनेस के स्टेटमेंट की बात कर रहा है। अभी आगे मैं इसके बारे में बताऊंगी आपको। चलिए इसका सबसे पहले सब सेक्शन वन देख लेते हैं। एनी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट मतलब एमएम और जुडिशियल मजिस्ट्रेट में, तो मतलब दोनों में से कोई भी मजिस्ट्रेट जो है ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर सकता है। Whether or not he has jurisdiction in the case. अब चाहे उसके पास जुरिस्डिक्शन हो या नहीं हो, it doesn't matter. अगर जुरिस्डिक्शन नहीं है तब भी वो रिकॉर्ड कर सकता है, क्योंकि रिकॉर्ड होने के बाद जैसे ही पता चले कि भी हाँ उस मजिस्ट्रेट के अंडर ही आता है, तो उसको फिर ये स्टेटमेंट ट्रांसफर कर दी जाएगी। ठीक है, record any confession or statement made to him in the course of an investigation under this chapter. अब ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है स्टेटमेंट की, वो कौन सी इन्वेस्टिगेशन है? जो हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं, चैप्टर ट्वेल्व जो पढ़ रहे हैं, इसके अंडर जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है, it means FIR हुई है, उसके बाद जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उसके अंदर जो स्टेटमेंट दी जा रही है उसकी रिकॉर्डिंग की बात हो रही है। ठीक है, और under any other law for the time being in force, या फिर कोई और अगर कोई स्पेशल कानून है उसमें अगर ये सब बताया गया है कि स्टेटमेंट रिकॉर्ड करनी है, कन्फेशन, उसके अंदर भी, और एनी और at any time afterwards before the commencement of the inquiry और ट्रायल, तो मतलब इन्वेस्टिगेशन चल रही है, ये आपको टाइम पीरियड बता रहा है कि किस समय के दौरान अगर कोई स्टेटमेंट या कन्फेशन हो रहा है उसकी रिकॉर्डिंग की जाए। आपका इंक्वायरी और ट्रायल के स्टार्ट होने से पहले का जो टाइम पीरियड है, जो इन्वेस्टिगेशन का जो टाइम पीरियड है, उस दौरान अगर कोई कन्फेशन होता है या फिर स्टेटमेंट होती है उसकी रिकॉर्डिंग की बात करता है। इसके प्रोवाइजो पढ़ लीजिए, बहुत सिंपल है, एकदम समझ आ जाएंगे। मैं आपको ये थोड़ा सा टाइम पीरियड समझाती हूँ किसके बारे में बात कर रहा है, कि मतलब कब ये स्टेटमेंट अगर आ रही है तो आपका सेक्शन 164 जो है वो एप्लीकेबल होगा। एक इसमें सिचुएशन ये आती है, सपोज करिए मैं एक्यूज्ड हूँ, मैंने कोई ऑफेंस किया, तो क्या मैं डायरेक्टली मजिस्ट्रेट के पास जाके अपना कन्फेशन जो है रिकॉर्ड करवा सकती हूँ? देखिए बार तो नहीं है इस पे कहीं पर भी, बट जनरली मजिस्ट्रेट को नहीं पता होता है कि ऑफेंस क्या है और क्या इसी व्यक्ति ने वो ऑफेंस किया भी है या नहीं किया है, ये तो आपके पुलिस ऑफिसर को ज़्यादा नॉलेज रहेगी। तो अगर वो व्यक्ति डायरेक्ट मजिस्ट्रेट के पास जाता है तो मजिस्ट्रेट सबसे पहले पुलिस ऑफिसर से पूछेगा कि क्या इसी व्यक्ति ने वो ऑफेंस किया है। अगर पुलिस ऑफिसर क्लियर आंसर कर देता हाँ इसी ने ही किया है, आ, मतलब उसके पास कॉन्फिडेंट है वो, उसके पास सबूत है कि हाँ इसने ही किया है, तो ऐसे सिचुएशन में मजिस्ट्रेट उसका कन्फेशन या स्टेटमेंट व्हाटएवर वो रिकॉर्ड कर लेता है। लेकिन अगर पुलिस ऑफिसर खुद डाउटफुल है, उसको नहीं पता है कि उसने ये इस व्यक्ति ने वो ऑफेंस किया भी है नहीं किया है, तो ऐसे सिचुएशन में मजिस्ट्रेट जो है पुलिस ऑफिसर को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बोलता है, फिर उसके बाद आपका सेक्शन 164 आता है। ठीक है, अब यहाँ देखिए अब इसमें कहता है कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान आपका ये स्टेटमेंट रिकॉर्डिंग होगी, but before the commencement of inquiry और ट्रायल। तो यहाँ मैंने छोटा सा ये बनाया है ग्राफ, what ever it is, तो आपको समझ आएगा। सबसे पहले इन्वेस्टिगेशन हो रही है, इन्वेस्टिगेशन के बाद आपका पुलिस रिपोर्ट सबमिट होता है, तो इस टाइम के दौरान आपका सेक्शन 164 भी, अ, 164 लागू होता है। अब देखिए पुलिस रिपोर्ट के बाद के बारे में नहीं बोला है, इसने सिर्फ बोला है इंक्वायरी और ट्रायल के कॉमेंट्स होने से पहले। तो पुलिस रिपोर्ट सबमिट होने के बाद सेक्शन 164 लग सकता है। वो क्यों लगेगा वो भी मैं बताऊंगी, क्योंकि उसके बाद डायरेक्ट आपका कॉग्निजेंस का स्टेज आता है, ठीक है। तो यहाँ तक ये लग सकता है, लेकिन before cognizance and after police report filing section 164 can apply. कई बार क्या होता है, आपका, अ, पुलिस रिपोर्ट सबमिट करने का टाइम पीरियड बाउंड होता है कि इतने समय के अंदर आपको पुलिस रिपोर्ट, अ, सबमिट करवानी, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करनी है। लेकिन कई सिचुएशन में आपके अगर सपोज करिए कोई फोरेंसिक रिपोर्ट आनी बाकी है, किसी विटनेस का स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना बाकी है, थोड़ी और, अ, स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशन अगर बाकी है, तो ऐसे सिचुएशन में उसके लिए इंतजार नहीं किया जाता। जितनी भी इन्वेस्टिगेशन हो रखी होती है उसके, उसको ध्यान में रख के पुलिस रिपोर्ट सबमिट करवा देते हैं। तो पुलिस रिपोर्ट के बाद जो आपकी इन्वेस्टिगेशन चलती है कॉग्निजेंस से पहले, उसको हम सप्लीमेंट्री इन्वेस्टिगेशन बोलते हैं। तो आपका पुलिस रिपोर्ट के बाद और कॉग्निजेंस से पहले भी सेक्शन 164 लग जाएगा। क्यों? क्योंकि तब सप्लीमेंट्री इन्वेस्टिगेशन चल रही होगी। तो ये टाइम पीरियड जो अभी इस सेक्शन में बताया कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान ही ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाएगी, ये इस तरह से होगा। लेकिन आपको ये ध्यान रखिएगा, इंक्वायरी और ट्रायल के स्टार्ट होने से पहले ये रहेगा, ठीक है। जैसे ही इंक्वायरी कॉग्निजेंस के बाद तो फिर इंक्वायरी स्टार्ट हो जाती है, फिर ये आपका सेक्शन 164 वर्क नहीं करता है। ओके, सो सप्लीमेंट्री इन्वेस्टिगेशन के गो-, दौरान भी सेक्शन 164 लगेगा। आप इसके प्रोवाइजो पढ़ लीजिए, बहुत सिंपल है, नहीं समझ आएंगे तो मैं आपको बता दूंगी। इसका सब सेक्शन 2 देखिए, सब सेक्शन 2 देखिए क्या कहता है। बेसिकली मजिस्ट्रेट के ऊपर इसमें दो ड्यूटी बताई गई है स्टेटमेंट को रिकॉर्ड करने से पहले। ओके, सो वो क्या ड्यूटी है? The accused is not duty bound to confess, मतलब एक्यूज के ऊपर ऐसी कोई ड्यूटी या फोर्स नहीं है कि उसे कन्फेस करना ही करना है, ठीक है ना। और दूसरी, every statement should be voluntary, तो एक्यूज जो भी यहाँ पर बोल रहा है, जो भी वो कन्फेस कर रहा है, वो वॉलंटरली होना चाहिए, बिना किसी प्रेशर, किसी दबाव के नहीं होना चाहिए, जो हमने इसके, अ, पहले पढ़ा था। देखिए, द मजिस्ट्रेट शेल, शेल है, it means एक मैंडेटरी प्रोविजन है। Before recording any such confession, तो कोई भी कन्फेशन, और कन्फेशन किसका है, एक्यूज का है यहाँ पर, तो रिकॉर्ड करने से पे-, पहले explain to the person making it that he is not bound to make a confession, तो वो मजिस्ट्रेट जो है उस पर्सन को बताएगा कि तुम बाउंड नहीं हो कि तुम कन्फेस करो ही करो, and that if he does so, लेकिन फिर भी अगर वो ऐसा करता है accused, It may be used as evidence against him. तो मजिस्ट्रेट उसे बताएगा कि ये जो तुम भी, तुम जो भी कन्फेस करोगे ना, ये तुम्हारे अगेंस्ट एज ए एविडेंस जो है इस्तेमाल किया जा सकता है। And the magistrate shall not record any such confession unless upon questioning the person making it he has reason to believe that it is being made voluntarily. और जब तक मजिस्ट्रेट को ऐसा ना लगे कि ये वॉलंटरली खुद की अपनी स्व इच्छा से वो ऐसा कर रहा है, तब तक वो उसको रिकॉर्ड नहीं करेगा। तो बेसिकली ये वॉलंटरली होना चाहिए और मजिस्ट्रेट उसे एक्सप्लेन करेगा कि वो ड्यूटी बाउंड नहीं है ऐसा करने के लिए, और ये स्टेटमेंट जो है उसके अगेंस्ट एज एविडेंस इस्तेमाल की जा सकती है। नेक्स्ट देखिए सबसेक्शन 3 क्या कहता है। If at any time before the confession is recorded, the person appearing before the magistrate states that he is not willing to make the confession, the magistrate shall not authorize the detention of such person in police custody. आपको पता है ऑफेंस होता है, ऑफेंस होने के बाद उस व्यक्ति को अरेस्ट किया जाता है और 24 आवर्स के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस किया जाता है। उसके बाद जो है पुलिस जो है उस व्यक्ति की 15 दिन की पुलिस कस्टडी लेता है। सिंपल है, अगर किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया जा चुका है और वो पुलिस कस्टडी में है, पुलिस कस्टडी में रहने के दौरान अगर वो मजिस्ट्रेट के सामने लाया जाता है और लाने के बाद अगर वो कहता है कि नहीं मुझे कुछ कन्फेस नहीं करना है, या फिर वो डिनाई करता है नहीं मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है, तो मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस होने के बाद उस व्यक्ति को दोबारा से पुलिस कस्टडी में नहीं भेजा जा सकता है। ये यहाँ इस सेक्शन में, सब सेक्शन में बोला गया। उसके बाद जो है उसे जुडिशियल कस्टडी में भेजा जाएगा, वापस से पुलिस कस्टडी में नहीं। सपोज करिए किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया है, 5 दिन वो पुलिस कस्टडी में है, छठे दिन अगर वो मजिस्ट्रेट के सामने लाया जा रहा है और वो कुछ कन्फेस नहीं कर रहा है, तो उसके बाद दोबारा से वो पुलिस कस्टडी में नहीं जाएगा, मजिस्ट्रेट उसे जुडिशियल कस्टडी में भेजता है। ठीक है, लेकिन अगर सपोज करिए, अ, पुलिस ऑफिसर को इन्वेस्टिगेशन के दौरान बहुत ही रिलेवेंट या बहुत इंपॉर्टेंट कोई पॉइंट मिल जाता है, तो जब उस व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस करेंगे तब तो उसके बाद फिर वो जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया जाएगा। लेकिन अगर पुलिस ऑफिसर को ऐसा कोई फैक्ट मिल जाता है जिस पर पूछताछ करना है, इन्वेस्टिगेशन करना है, उससे पूछना बहुत जरूरी है, तो मजिस्ट्रेट चाहे तो ऑर्डर कर सकता है उसको दोबारा से पुलिस कस्टडी में भेजने के लिए। बट, uh, वेरी फर्स्ट डे, मतलब उसी दिन नहीं भेजा जाएगा जिस दिन वो जुडिशियल कस्टडी में, उसके बाद उसे दोबारा से पुलिस कस्टडी में भेजा जा सकता है। ठीक है, तो ये है आपका सबसेक्शन 3 4। देखिए सेक्शन 4 देखिए क्या कहता है, any such, uh, confession shall be recorded in the manner provided in section 281 for recording the examination of an accused person and shall be signed by the person making the confession.
सब
तो बेसिकली ये पैटर्न बताया गया है कि किस तरीके से वो स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाएगी और क्या साइन वगैरह जो रहेंगे वो सब इसमें बताया गया है। तो सेक्शन 281 के अंदर जो है एग्जामिनेशन जिस तरीके से रिकॉर्ड किया जाता है उसी तरीके से कन्फेशन जो है, अ, रिकॉर्ड किया जाएगा and shall be signed by the person making the confession, और जो व्यक्ति ये कन्फेशन कर रहा है उसके द्वारा इसे साइन भी करवाया जाएगा।
Okay, and the magistrate shall make a memorandum at the foot of such record of the following effect. तो जो ये कन्फेशन रिकॉर्ड किया जा रहा है रिटन फॉर्मेट में, उससे पहले जो है मजिस्ट्रेट जो इस तरीके का मेमोरेंडम भी उसके साथ अटैच करेगा। पढ़ लो, बहुत सिंपल है। फिफ्थ देखिए, any statement other than a confession. तो कोई स्टेटमेंट कन्फेशन से अलग, तो कन्फेशन एक्यूज्ड का है और दूसरे लोगों का क्या है, विटनेस। तो विटनेस के द्वारा अगर कोई स्टेटमेंट दी जा रही है उसका रिकॉर्ड किस तरीके से होगा, ये आपका सबसेक्शन 5 है। तो विटनेस की स्टेटमेंट की रिकॉर्डिंग आपका सबसेक्शन 5 बोलता है और बाकी जो दूसरे वो एक्यूज्ड के बारे में है। इसमें एक चीज और ध्यान रखिएगा, ये जो विटनेस की स्टेटमेंट की रिकॉर्डिंग हो रही है ना, जो ये विटनेस है बेसिकली पुलिस के द्वारा स्पॉन्सर्ड होना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखिए एक लिस्ट प्रिपेयर होती है विटनेसेस की कि भी सो एंड सो ये जो लोग हैं ये एज ए विटनेस है इस केस के अंदर, तो उन्हीं के ही स्टेटमेंट की रिकॉर्डिंग हो रही है, ऐसे किसी भी किसी भी व्यक्ति की नहीं है, सिर्फ उन्हीं लोगों की है बेसिकली, वही वही विटनेस की यहाँ बात हो रही है। मेड अंडर सब सेक्शन 1, तो सब सेक्शन 1 के अंदर जो है shall be recorded in such manner hereinafter provided for the recording of evidence as is in the opinion of magistrate best fitted to the circumstances of the case, and the magistrate shall have power to administer oath to the person whose statement is so recording. तो बहुत ये बेसिकली पैटर्न ही एक तरीके से कि जो जिसकी स्टेटमेंट या रिकॉर्ड हो रही है विटनेस की, उसको मजिस्ट्रेट चाहे तो जो ओथ शपथ भी दिलवा सकता है कि वो हाँ सच बोल रहा है ये सो एंड सो। ओके, अब नेक्स्ट फाइव ए देखिए, in case punishable under section 354 A B C D subsection 1 और सबसेक्शन 2 सेक्शन 376, आपको पता ही है किसके ऑफेंस के सेक्शन है ये। The magistrate shall record the statement of a person against whom such offence has been committed. तो जिस महिला के खिलाफ ये ऑफेंस हुए हैं in the manner prescribed in subsection 5, तो सबसेक्शन 5 के अंदर जो ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जा रही है, as soon as the commission of the offence is brought to the notice of the police, तो जैसे ही पुलिस की जानकारी के अंदर ये आएगा ऑफेंस तो तुरंत जो है ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाएगी। Provided that if the person making the statement is temporarily or permanently mentally or physically disabled, लेकिन अगर ये जो विक्टिम है परमानेंटली या आ, आ, जो टेम्परली फिजिकली या मेंटली अगर वो डिसेबल्ड है, the magistrate shall take the assistance of the interpreter और a special educator in recording the statement. मतलब बोल नहीं पा रहा है, अपनी बात समझा नहीं पा रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में एक एजुकेटर को भी अपॉइंट किया जा सकता है। Provided further that if the person making the statement is temporarily or permanently mentally or physically disabled, the statement made by the person with the assistance of an interpreter or a special educator shall be videographed. Simple है, अगर बोल कर नहीं बता पा रहा है तो उसको वो वीडियोग्राफ भी किया जाएगा ताकि वो क्लियर हो सके कि भी क्या स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जा रही है। ओके, नेक्स्ट देखिए, statement record under sub under clause A of a person who is temporarily or permanently mentally or physically disabled shall be considered a statement in lieu of examination chief.
तो सिंपली मैं आपको ये बता देती हूँ कि भी अगर एक बार स्टेटमेंट ये जो रिकॉर्ड कर ली गई है तो जब एग्जामिनेशन इन चीफ होता है तो इसी स्टेटमेंट का ही दोबारा से इस्तेमाल करके उसको एग्जामिन किया जा सकता है, दोबारा से उस व्यक्ति को कोर्ट में आपको बुलाने की जरूरत नहीं रहेगी। सिंपल है ये। सिक्स देखिए, the magistrate recording a confession और statement under this section shall forward it to the magistrate by whom the case is to be inquired into or tried. मतलब अगर आपके पास जुरिस्डिक्शन नहीं है मजिस्ट्रेट के पास, तो बाद में जिसका जुरिस्डिक्शन रहता है उसके पास ये स्टेटमेंट जो है फॉरवर्ड कर दी जाएगी। ओके, अब इसमें एक चीज सोचिए कि इन्वेस्टिगेशन के ही दौरान ये कन्फेशन हो सकता है क्या, स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो सकती है, अगर उससे पहले या उसके बाद क्या ये कन्फेशन नहीं हो सकता है क्या? हो सकता है। उसे हम एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन बोलेंगे या एक्स्ट्रा जुडिशियल स्टेटमेंट रिकॉर्डिंग बोलेंगे। उस पर सेक्शन 164 नहीं एप्लीकेबल होगा, बट वो भी स्टेटमेंट रिकॉर्डिंग या कन्फेशन जो रिलेवेंट रहेगा, बस आपका सेक्शन 164 के अंदर उसे डील नहीं किया जाएगा, उसको हम एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन बोलते हैं। सिंपल है, ठीक है। तो ये था आपका सेक्शन 164। अगर फिर भी किसी को कोई डाउट है या कोई पोर्शन इसका नहीं समझ आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करिए और बताइए, मैं आपके डाउट्स जो है वो सॉल्व करूंगी। Thank you for watching.